देखिए, रावण के मुद्दे पर हमारा ये मानना है कि रावण जैसे कर विद्वान, त्रिलोकपति की ख्याति प्राप्त और स्वयं श्री राम ने जब रावण अपने प्राण त्याग रहे थे तो लक्ष्मण को ये कहा कि जाइए और रा, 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 रावण से कुछ ज्ञान ले लीजिए जाके। जब भगवान श्री राम स्वयं अपने भाई को ये आदेश दे रहे हैं कि रावण विद्वान है, इतने विद्वान व्यक्ति से जाते जाते कुछ ज्ञान हासिल कर लेना चाहिए तुम्हें, तो इसका मतलब उनकी विद्वानता पर सवाल नहीं खड़ा हो सकता। और ऐसे विद्वान व्यक्ति को हर दशहरा पर एक चलते फिरते मानव जाति जिसके अपने कोई सिद्धांत नहीं होते, जो समय समय पर अपनी विचारधारा को बदलते रहते हैं, जिनका भगवान श्री राम से कोई सरोकार नहीं, भगवान श्री राम के उनके अंदर एक गुण नहीं, मर्यादा पुरुषोत्तम राम बनकर धनुष बाण से रावण का पुतला दहन कर देते हैं। इससे हम ब्राह्मणों की भावना आहत होती है और आगे चल के ये निर्णय हुआ है हमारे समस्त बैठक करके कि ऐसे लोगों के विरुद्ध हम एफआईआर दर्ज करा के उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज कराएंगे। साथ ही साथ और अगर पुतला दहन करने का या महिला के उत्पीड़न का प्रतीक चिन्ह ढूंढना है तो दुशासन और दुर्योधन का पुतला फूंकने का काम करें। उन लोगों से ज्यादा दुराचारी और महिला उत्पीड़न करने वाला व्यक्ति इस सृष्टि पर ना कभी पैदा हुआ और ना कभी होगा। पूरे भारत में त्यागी, भूमिहार, ब्राह्मण, मोयाल, चितपावन, गालव, अयंगर, अय्यर, दास, मिश्र, नार्वे, यहाँ तक कि कर्नाटक, केरल और महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, हरियाणा, छत्तीसगढ़, पंजाब, बिहार और उत्तर प्रदेश में हमारे समाज का बहुसंख्यक वोट है। समस्त समाज की तरफ से हम ये आह्वान के माध्यम से अपने लोगों में चर्चा कर चुके हैं, कमेटियों से बैठक कर चुके हैं। अब आगे कोई भी इस तरह की घटना घटित होगी तो रावण के मुद्दे पर हम लोग अपने अपने थानों में एफआईआर दर्ज करने के लिए प्रार्थना पत्र देंगे और प्राथमिकी दर्ज कराएंगे।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।